Hello learners, welcome once again to CommerceWalaBhaiya YouTube platform. Commerce Wala Bhaiya YouTube platform में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई काफी अच्छे से चल रही होगी। तो पिछले क्लासेस में हम लोगों ने ट्रेडिंग अकाउंट के बारे में पढ़ रखा था। ट्रेडिंग अकाउंट के साथ साथ हम लोगों ने पीएल के बारे में भी पढ़ रखा था, पीएल का फॉर्मेट के बारे में चर्चा कर रखा था। तो आज के इस क्लास में बच्चों हम लोग क्या करेंगे, ट्रेडिंग और पीएल का एक साथ कंबाइंड क्वेश्चन करेंगे। क्या करेंगे सर? ट्रेडिंग और पीएल का एक साथ <coughs> सॉरी कंबाइंड क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? तो सर पहले क्वेश्चंस लिखना होगा, उसके बाद फिर करेंगे। बिल्कुल ठीक है सर, पहले क्वेश्चन लिख दीजिए। ठीक है, चलो आपके लिए पहले क्वेश्चंस लिखते हैं, उसके बाद फिर हम लोग ये करते हैं। तो उसके लिए हम लोग को जाना होगा कहाँ पे, पहले जाना होगा अपने पीडीएफ पे। पीडीएफ से फिर हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस को लिखेंगे, फिर हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं CommerceWalaBhaiyaByNWB में। अगर आप चैनल में नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, उससे आपको टाइम टू टाइम सारी नोटिफिकेशन जो भी चेंजेस होगी आपको पता चल जाया करेंगी। ठीक है, उसके अलावा अगर आपको कोई भी क्वेरी रहती है तो आपको जो स्क्रीन में ये नंबर दिख रहा होगा, इस नंबर पे आप हमसे, हमारी टीम से डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं कभी भी अपने ज़रूरत के अनुसार। ठीक है, चलिए चलिए हम लोग चलते हैं। आज होगा हमारा लेक्चर नंबर 65, जिसमें हम लोग बात करेंगे, एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। उस क्वेश्चन को हम लोग लेंगे कुछ इस तरीके से, जहां पे हम लोग gross profit, operating profit, net profit सब फाइंड करेंगे। कैसे कैसे फाइंड करेंगे वो चीज़ आपको देखना है और सीखना है। ठीक है जी सर। <coughs> और थोड़ी सी तबीयत में है डाउन, तो थोड़ा आज क्लास स्लो चलेगा, बट जो कि आप लोग सब प्रॉमिस्ड है कि क्लासेस तो कंप्लीट होंगी ही होंगी और as per your schedule classes आपकी टाइम टू टाइम आती रहेंगी। ठीक है जी सर, एक मिनट दीजिए आप मेरे को। चलो हो गया मेरा काम, चलो बहुत बढ़िया। चलो एक क्वेश्चन लेते हैं। इस क्वेश्चन को अगर मैं रेफरेंस दूं कि सर किस बुक से आपने ले रखा है इस क्वेश्चन को, तो अभी फिलहाल मैं जो भी क्वेश्चंस आपको करा रहा हूं वो मैं सारे के सारे आपको डीके गोयल से करा रहा हूं। ठीक है, वैसे आप रेफरेंस के लिए बुक डीके गोयल यूज कर सकते हो, टीएस ग्रीवाल भी यूज कर सकते हो, और अगर स्टेट बोर्ड हो, झारखंड स्टेट बोर्ड से हो तो आप एसके सिंह का भी यूज कर सकते हो, यूपी स्टेट बोर्ड से हो तो आप एसके सिंह का यूज कर सकते हो। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए क्वेश्चन बनाते हैं। Calculate, calculate gross profit, operating profit and net profit.
and net profit from the following information. ठीक है, चलिए क्वेश्चन को करते हैं, पहले लिखते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन है कुछ इस तरीके से, ठीक है। चलो एक अमाउंट का कॉलम ले लेते हैं, ठीक है। चलो <clears throat> यहाँ डाल दो पर्टिकुलर्स, अमाउंट, पर्टिकुलर्स, अमाउंट, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो आ जाओ इधर। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक कितना है, 2 लैक्स, ठीक है। परचेजेस कितना है, 19 लाख, ठीक है। सेल्स कितना है, 25 लाख, ठीक है। परचेज रिटर्न कितना है, 70,000। उसके बाद सेल्स रिटर्न कितना है, 1 लाख। वेजेस कितना है, एटीन थाउ-, 80,000। एडवर्टाइजिंग कितना है, 12,000, सैलरीज कितना है 1,78,000, रेंट एंड टैक्सेस कितना है 62,000, लाइटिंग का अगर बात करें एक्सपेंस कितना है 15,000। ठीक है, चलिए अब आते हैं आपका इधर, बात करते हैं क्रेडिट साइड में। सबसे पहले दिया हुआ है आपका commission paid 2400, commission received 6000, travelling expenses 4800, office expenses 3500, interest on long term loans कितना है 22,000। ठीक है, dividend on investments 2800, printing and stationery 3600, loss on sale of <coughs> machinery 35,000। ठीक है, उसके बाद है कैरेज आउटवर्ड 1400, 1400, loss by theft 25,100, gain on sale of building 50,000। ये लो आपका हो गया कंप्लीट क्वेश्चन। एक चीज छूटा क्या, क्लोजिंग स्टॉक।
Closing stock was valued at rupees two lakh fifty thousand. ठीक है, ये था आपका क्वेश्चंस। क्या सर हाथ दर्द हो गया? थोड़ा थोड़ा तो हो गया भाई। चलो अब थोड़ा फॉर्मेट खींचते हैं, थोड़ा सा पानी पी के फिर हम लोग करते हैं क्या, क्वेश्चंस बनाएंगे। क्या करेंगे? क्वेश्चन बनाएंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, पहले क्या करेंगे, सबसे पहले करेंगे क्या, फॉर्मेट खींचते हैं और उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस को अलग-अलग, मतलब कौन सा TRADING में जाएगा कौन सा पीएल में जाएगा उसको अलग-अलग करेंगे। पहले फॉर्मेट ड्रॉ करते हैं, एक ही साथ बनाएंगे, याद रखेंगे। ठीक है, TRADING and PNL account for the year ended, date तो दिया नहीं है, तो for the year ended dash dash dash, इधर होगा आपका डेबिट, इधर होगा क्रेडिट। फॉर्मेट खींच लेंगे ऐसा कि दोनों आपका एक ही में बन जाए। पूरे पेज में फॉर्मेट खींच लेंगे बच्चे कॉपी में, प्रॉपर स्केल का यूज करेंगे। इधर डालो पर्टिकुलर्स, यहाँ आपका हो गया अमाउंट, पर्टिकुलर्स, अमाउंट। ठीक है, चलिए सबसे पहले क्या करना है, तो सबसे पहले करते हैं क्या, यहाँ पे <clears throat> कौन सा TRADING में जाएगा कौन सा पीएल में जाएगा उसको लिखते चलेंगे। ठीक है, तो आपका ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाएगा, TRADING में। परचेजेस कहाँ जाएगा, TRADING में। सेल्स कहाँ जाएगा, TRADING में। परचेज रिटर्न कहाँ जाएगा, TRADING में। सेल्स रिटर्न कहाँ जाएगा, TRADING में। वेजेस कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग में। एडवर्टाइजिंग आपका ट्रेडिंग का है क्या? नहीं सर, प्रॉफिट एंड लॉस का है। सैलरी प्रॉफिट एंड लॉस का है। रेंट रेट एंड टैक्सेस ये आपका कहाँ का है? तो सर ये भी प्रॉफिट एंड लॉस का है। बहुत बढ़िया। लाइटिंग ये भी प्रॉफिट एंड लॉस, क्योंकि ये सारे ऑफिस एक्सपेंसेस का पार्ट है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कमीशन पेड, कमीशन रिसीट, तो यहाँ जितने भी दिख रहे हैं हमको, अगर कैरेज इनवर्ड होता तो ये पार्ट होता किसका? तो सर ये पार्ट होता हमारा ट्रेडिंग अकाउंट का। बाकी तो फिर सारे के सारे दिख रहे हैं हमें क्या सर? सारे के सारे लग रहे हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस के हैं। लिख दो यहाँ पे पेंसिल से, फिर मिटा देना उसको। सारे के सारे प्रॉफिट एंड लॉस के हैं। बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो यहां तक कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब यहां से क्या करो, उठाओ और सीधे पोस्टिंग करते जाओ, जो कि <clears throat> ट्रेडिंग अकाउंट में तो आपको क्या होगा वो पहले ही सिखा रखा था। थोड़ा सा पीएल में अगर चेंजेस करना होगा, सबसे पहले क्या लेंगे हम लोग, पहले ट्रेडिंग अकाउंट को बना देते हैं। पहले लेंगे ओपनिंग स्टॉक। कितने का था बच्चों ओपनिंग स्टॉक? तो सर ओपनिंग स्टॉक था टू लाख का, यहां लिखेंगे टू लाख, ठीक है। फिर डाल, अरे मिस्टेक, टू ओपनिंग स्टॉक, फिर टू परचेज भी है हमारे पास, माइनस करेंगे परचेज रिटर्न या फिर रिटर्न आउटवर्ड जो भी दिया हुआ होगा। तो क्वेश्चन में हमारा परचेज दिया हुआ है क्या? हाँ सर, कितना दिया हुआ है? नाइनटीन लाख का, और परचेज रिटर्न कितना दिया हुआ है? सेवेंटी थाउजेंड। तो परचेज में लिखिए नाइनटीन लाख और परचेज रिटर्न में लिखिए सेवेंटी थाउजेंड, दोनों को माइनस कर दीजिए तो आपका आ जाएगा एटीन लाख थर्टी थाउजेंड, ठीक है सर। हाँ सर। <clears throat> और क्या जाएगा इधर? वेजेस जाएगा, ओपनिंग स्टॉक का हो गया, परचेज का हो गया, sales return, sorry purchase return का हो गया, वेजेस डालेंगे अब। टू वेजेस अकाउंट कितना था? तो सर वेजेस था आपका एटी थाउजेंड का, ठीक है। और क्या बचा? बाकी तो सारे ट्रेडिंग के। अब सेल्स, सेल्स रिटर्न और क्लोजिंग स्टॉक ही आ जाएगा आपका क्रेडिट साइड, ठीक है। सबसे पहले लिखेंगे बाई सेल्स अकाउंट, कितना था सेल्स का? <clears throat> ट्वेंटी फाइव लाख, और सेल्स रिटर्न कितना था? वन लाख। बहुत बढ़िया, सेल्स हो गया आपका ट्वेंटी फाइव लाख और माइनस करेंगे सेल्स रिटर्न या रिटर्न इनवर्ड, ठीक है, सेल्स रिटर्न या रिटर्न इनवर्ड कितना था? एक लाख का था। तो सर कितना हो गया हमारा बाहर में? तो बाहर में हो गया बच्चों आपका ट्वेंटी फोर लैक्स, ठीक है, बहुत बढ़िया, बेहतरीन। अब इसके बाद क्लोजिंग स्टॉक हमारा नीचे दे रखा है भैया, कितना? ढाई लाख का। चलो लिख दो, बेचारा अकेले था, साथ में ले आओ। बाई क्लोजिंग स्टॉक कितना? ढाई लाख। डाल दिया मैंने? जी सर डाल तो दिया आपने, बहुत बढ़िया। अब करो टोटल। टोटल में ज्यादा समय नहीं बिताऊंगा आपको, बट टोटल करना है वीडियो को पॉज करके, ठीक है। यहाँ पे वीडियो को पॉज करेंगे, फिर उसका टोटल करेंगे, फिर रिज्यूम करेंगे। तो इधर हमको दिख रहा है चौबीस लाख और दो लाख छब्बीस लाख पचास हजार। इधर कितना दिख रहा है सर? इधर दिख रहा है कम। तो सर अगर डेबिट साइड कम दिखता है दैट मींस हमारा ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है, और क्रेडिट साइड कम दिखता है दैट मींस हमारा ग्रॉस लॉस हुआ है। क्यों ग्रॉस प्रॉफिट? क्योंकि यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट बना रहे हैं। नेट प्रॉफिट का बात फिर कहाँ करेंगे सर? आपने तो नेट प्रॉफिट के बारे में भी बोल रखा था, तो उसका बात हम लोग करेंगे कहाँ पे? पीएल में। इसी फॉर्मेट में ट्रेडिंग अब खत्म होने के बाद नीचे हम लोग बनाना स्टार्ट करेंगे क्या? पीएल, क्योंकि ट्रेडिंग और पीएल का फॉर्मेट एक होता है। क्या होता है? एक होता है। बहुत बेहतरीन। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? <clears throat> Twenty six lakh fifty thousand, twenty six lakh fifty thousand. तो कम इधर पड़ रहा था, तो जब इधर कम पड़ेगा तो क्या लिखोगे? रुको यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूं कलर, ताकि आपको यहाँ पे नजर पड़े। देर ना हो जाए कहीं देर ना। टू ग्रॉस प्रॉफिट, ब्रैकेट में लिखेंगे ट्रांसफर्ड टू पीएनएल अकाउंट। बहुत बेहतरीन। तो सर इधर जोड़ करके कितना हो रहा है? अठारह लाख और दो बीस लाख, बीस लाख तीस हजार के साथ साथ उसमें अस्सी जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? इक्कीस लाख दस हजार। तो सर छब्बीस लाख पचास हजार में से इक्कीस लाख दस हजार को अगर माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा? चालीस, और यहां बच जाएगा आपका पांच। कितना आ गया? पांच लाख चालीस हजार। बहुत बेहतरीन, ताली बजा लो अपने लिए एक बार, बहुत बढ़िया, पांच लाख चालीस हजार। ठीक है, ये हो गया हमारा ट्रेडिंग अकाउंट खत्म। देखो मैं सोचा ना कि पीएल सिर्फ बता दूं, फिर ना पता है मजा नहीं आता, इसलिए मैं दोनों को एक साथ बता दे रहा हूं। ठीक है, थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, थोड़ा क्लासेस का टाइमिंग बढ़ेगा, बट कोई बात नहीं, पढ़ना है तो पढ़ना है। अब देखो जो हमारे यहाँ पे कह सकते हो इसको कि ये बैलेंसिंग फिगर अमाउंट था, बहुत सारे बुक में इसको बी डी, सी डी भी लिखा हुआ रहेगा क्योंकि ये क्लोजिंग डाउन था, कैरी डाउन करना है हमको इसका। तो जो हमें बताए थे कि जो इधर होगा, जो डेबिट साइड होगा, वो अगर पीएल बनाएंगे तो क्रेडिट साइड चला जाएगा। बहुत बेहतरीन। तो यहां पे क्या लिखेंगे सबसे पहले, बाय, दिख रहा है आपको? हाँ, दिख तो रहा होगा, चलो बेहतरीन। बाय ग्रॉस प्रॉफिट कितना था आपका?
सर फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड जो कि पिछले बार का कैरिड डाउन था वो इस बार का क्या है, ब्रॉड डाउन है। बहुत बढ़िया, सीख गए आप। चलो अब <coughs> एक एक करके <coughs> जो जो चीज आपकी बची थी उन सारी चीजों को यहाँ पे लिख दोगे। क्या करोगे, लिख दोगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक सेकेंड, थोड़ा सा इसमें मैं काटता हूं क्योंकि इसमें मेरे को ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी निकालने के लिए बोला है ना क्वेश्चन में, थोड़ा सा आप यहाँ पे हो सकते हो कंफ्यूज, बट कोई नहीं, अगर चलो लिख दिए है तो फिर ध्यान देना, इसमें भी कर लेंगे हम लोग, ठीक है। चलो सबसे पहले हम लोग ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालते हैं। तो यहाँ पे एक काम करो कि <clears throat> ऑपरेटिंग प्रॉफिट के जो पार्ट्स हैं उसको काट ही डालो, क्योंकि ना बड़ा दिक्कत हो जाएगा फिर आपको यहाँ पे समझने में। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट का पार्ट को जो होता है वो मैं करता हूँ थोड़ा सा इरेज, ठीक है, थोड़ा सा आप ध्यान देना इस चीज को। ऑपरेटिंग प्रॉफिट के पार्ट सारे इधर दिए हुए, जैसे interest on long term loans, हालांकि ये सारे पार्ट पीएल के ही हैं तो हम लोग ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट, uh, हाँ चलो ठीक है, कोई बात नहीं, ले ही लेते हैं, आंसर वही आना चाहिए। चलो कोई नहीं, ले लेते हैं हम लोग इसको। चलो टू एडवर्टाइजिंग अकाउंट, एडवर्टीजमेंट में कितना था आपका, ध्यान दो, तो सर एडवर्टीजमेंट में था बारह हज़ार रुपये, बहुत बढ़िया। आगे आपका दिया salary, rent and taxes, lighting, to salaries account, to rent and taxes, और ये क्या था, टू लाइटिंग था ना, टू लाइटिंग था। कितना कितना था देखो, सैलरी कितना था, तो एक लाख अठहत्तर, अ, बारह हजार, एक लाख अठहत्तर हजार, बासठ हजार, पंद्रह हजार, एक लाख अठहत्तर हजार, पैंसठ हजार और पंद्रह हजार, ठीक है। हाँ सर, अब इधर क्या क्या, इधर का तो सारा काम खत्म हो गया। अब इधर कमीशन पेड है, कमीशन रिसीव्ड है, तो एक चीज बताओ, कमीशन पेड किधर जाएगा, तो सर इधर चला जाएगा, टू कमीशन पेड, पेड कितना था, तो सर कमीशन पेड था हमारा ट्वेंटी फोर हंड्रेड। मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि स्क्रॉल करते हुए बहुत सारा समय लग जाएगा, मेरे पास क्वेश्चन नीचे है। तो उसके बाद जाएगा आपका बाई कमीशन रिसीव्ड, वो इधर चल जाएगा, कमीशन रिसीव्ड कितना था? सिक्स थाउज़ेंड ठीक है, उसके बाद अगर आप लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे ट्रेवलिंग का expense four thousand eight hundred, to office expense three thousand five hundred, ठीक है जी सर। सर तो बाई क्रेडिट साइड हमारा और कुछ नहीं जाएगा, और कुछ नहीं जाएगा, और कुछ बचा नहीं है ऐसा, अब बचेगा तो फिर देख लेंगे आगे, ठीक है। टू प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी तीन हज़ार छः सौ, बेहतरीन। टू कैरेज आउटवर्ड, अगर कैरेज इनवर्ड रहता तो कहाँ पे जाता? कैरेज इनवर्ड मतलब किसी भी चीज़ को लाने का, मंगाने का जो भाड़ा लगता है उसको हम लोग बोल सकते हैं, तो वो डायरेक्टली, क्योंकि रॉ मटेरियल जब तक आएगा नहीं तब तक तो सामान बनेगा नहीं, प्रोडक्शन होगा नहीं, तो वो चला जाता है ट्रेडिंग में। लेकिन ये कैरेज आउटवर्ड मतलब सामान हमको बेचने का प्रक्रिया है, उसमें अगर कुछ पेमेंट करना है तो ये हो जाएगा हमारा पीएल का पार्ट, कितना? एक हज़ार चार सौ। तो यहाँ पे हम लोग अब करेंगे क्या? टोटल। सर अभी टोटल करेंगे, बाकी सारा अमाउंट कहाँ जाएगा? देखो क्वेश्चन में यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालने के लिए बोला था, तो पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकाल देते हैं, उसके बाद इधर जोड़ करके कितना हो रहा है? Five lakh forty six thousand, इधर ही ज़्यादा आएगा, इधर आ जाएगा आपका कम, लेकिन इधर भी टोटल उतना ही होगा five lakh forty six thousand, लेकिन इधर कम कितना आ रहा है तो टू आप करके देखेंगे, जोड़ करके फिर इससे माइनस कर देंगे टोटल से, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे ज़्यादा समय ना होने के कारण और आपका ज़्यादा समय ना खाने के कारण मैं इसी में कर दे रहा हूँ two lakh sixty three thousand three hundred, ठीक है। ये आएगा आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब ये जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो गया, ये जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट होगा आपका, ये कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा? ये फिर से ट्रांसफर हो जाएगा। मतलब हम लोग काइंड ऑफ समझ लो कि पीएल ही बना रहे हैं, बस इसको क्लोज करने का प्रक्रिया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में जो हम लोग को निकालने के लिए बोल दिया था क्या, तो सर क्वेश्चन में हम लोग को निकालने के लिए बोल दिया था ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हम लोग निकाल दिए। अब जैसे कि हमारा जो लोन था उसका जो इंटरेस्ट हमारे पास आ रहा था, कहाँ गया यार, चल के to interest on long term loan कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी टू थाउजेंड, ठीक है। To loss on sale of machinery कितना था, थर्टी फाइव थाउजेंड, बहुत बढ़िया सर। और एक क्या था, थेफ्ट था, टू लॉस ऑन, ऑन नहीं होगा, लॉस बाई Sorry, to loss by theft 25,100, है ना। और ये जो यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैरी डाउन था ये इधर आ जाएगा क्या, बाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट बीडी दो लाख sixty three thousand three hundred, two lakh sixty three thousand three hundred, ठीक है। और फिर बाई डिविडेंड आप रिसीव किए हो, डिविडेंड ऑन इन्वेस्टमेंट कितना, 2800, और by gain on sale of building, building को सेल करने से जो आपको मिला है वो कितना मिला था सर, 50,000, ठीक है। इसको आप करोगे क्या, टोटल करोगे, इधर भी करोगे टोटल, किधर ज़्यादा दिख रहा है तो सर क्रेडिट साइड ही ज़्यादा दिख रहा है, कितना, 3,16,100, three lakh sixteen thousand one hundred. तो ये चल जाएगा to net profit transferred to capital account, कहाँ पे चला जाएगा, balance sheet के कैपिटल अकाउंट, कितना, 2,34,000। कैसे पता चला सर, तो इन सबको जोड़ करके जो मेरा 3,16,100 था उसमें से इन सबको जोड़ करके माइनस कर देंगे तो मेरा आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका कंप्लीट क्वेश्चन। I know थोड़ा सा ये टाइम टेकिंग क्वेश्चन था, लेकिन ये मजेदार क्वेश्चन था, थोड़ा लंबा क्वेश्चन था। हालांकि इतना कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा नहीं जहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट वगैरह निकालने के लिए दे, दिया जाए, बट, आ, इसलिए हम लोग बना लिए कि अगर पूछ ही दे तो क्या, क्या दिक्कत है, हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो एक अगले क्लास में एक और क्वेश्चन हम लोग करेंगे ट्रेडिंग पीएल का साथ में, उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे balance sheet का मिक्सअप क्वेश्चन पे। किस पे चलेंगे, balance sheet का मिक्सअप क्वेश्चन पे। तब तक के लिए धन्यवाद, bye bye, take care, good night.